गुड मॉर्निंग बच्चों, कैसे हैं आप? आज हम my book of English class two जो वह शुरू करने जा रहे हैं। आप अपनी बुक को खोलें और मेरे साथ साथ देखते रहें। तो शुरू करते हैं। आपकी जो बुक का पहला लेसन है जिसका नाम है ABCD song. क्या है? ABCD song. ठीक है, ओके। इसको पढ़ने से पहले हम यहाँ पे कुछ चित्र देख लेते हैं। आपको ये चित्र दिखाई दे रहे हैं, वेरी गुड। तो सबसे पहले चित्र जो है वह किस एनिमल का है बताओ? यस, दिस इज लॉयन। क्या है ये? लॉयन। लॉयन मतलब शेर। तो हमें करना क्या है, जो आपको ये सर्कल दिखाई दे रहा है, ये गोला, हाँ ये वाला, ठीक है, इस गोले के अंदर हमें इसका फर्स्ट लेटर, लॉयन में सबसे पहले क्या आता है? एल। तो हमें यहाँ पे एल लिखना होगा। आता है ना आपको एल लिखना? लिखा है आपने? हाँ, कॉपी में जैसे लिखते ना, ऐसे ही यहाँ पे एल हम लिख देंगे। एल, एल फॉर लॉयन। ऐसे ही हम अगले चित्र में करेंगे। इस चित्र को भी देखो ध्यान से, हमें यहाँ पे इसका पहला लेटर फिल करना है। किस चीज़ का चित्र है ये? एलिफेंट। वेरी गुड। तो हम यहाँ पर ई लिख देंगे, ठीक है, ऐसे ऐसे और ऐसे। उसके बाद जो तीसरा चित्र है वह किस चीज़ का है? इस चित्र को देखो, हाँ पैरट। क्या है ये? पैरट। तो हम यहाँ पे क्या लिखेंगे? पी। वेरी गुड, ये बन गया पी। इसी प्रकार हमें जो अन्य चित्र दिखाई दे रहे हैं उनमें भी इसी प्रकार से हमें भरना है कि वह चित्र किस चीज़ के हैं और उनका फर्स्ट लेटर हमें फिल करना है। तो यहाँ पर क्या दिखाई दे रहा है आपको? ये क्या है? ये जग। तो यहाँ पे क्या आएगा?
जे। वेरी गुड, यहाँ पे आएगा जे। और यहाँ पे क्या आएगा? ये क्या है? ये किस चीज़ का चित्र है? ये है अम्ब्रेला। अम्ब्रेला किससे शुरू होता है? यू से। Very good, U for umbrella. अब इस चित्र को भी देखो और इसमें आपने स्वयं ही भरना है कि इसमें क्या आएगा। किस चीज़ का चित्र है ये? हाँ, काइट, पतंग। ठीक है, तो पतंग में काइट जब इसको इंग्लिश में लिखेंगे तो सबसे पहला लेटर वो क्या आता है? के। वेरी गुड, तो आप इसको यहाँ पे लिखेंगे के। आता है ना लिखना? यस, आपको यह काम अपनी कॉपी के अंदर या अपनी बुक के अंदर करना है। ठीक है, तो अगले पेज पर हमें एक पोइम दिखाई दे रही है। यह ABCD song है और आप सब बच्चे मेरे साथ-साथ इसको गाएंगे। ठीक है, हमें यहाँ से शुरू करना है। आपको दिखाई दे रहे हैं ये क्या लिखा है? ये A B C D E. क्या लिखा है? A B C D E. तो शुरू करें। A B C D E, a clean world is the place for me. A B C D E, a clean world is the place for me. ठीक है, एक बार और बोलेंगे हम इसको। A B C D E, a clean world is the place for me. F G H I J, that's the way we want it to stay. K L M N O, make it dirty, no no no. P Q R S T, pick up all the trash you see. U V W X Y Z, keep it clean for you and me. समझ आई बच्चों? आपको चित्र में क्या दिखाई दे रहा है? एक लड़का है जो केले खा रहा है और उसके जो छिलके हैं उसको सड़क पर डाल रहा है। तो यह उसकी अच्छी बात नहीं है। जी, जो भी हमें खा चीज़ें खा रहे हैं या कुछ भी हमारे हाथ में है, हमें उसे डस्टबिन में ही डालना चाहिए, हमें उसको इधर उधर नहीं फेंकना चाहिए। ठीक है, हमें जो हमारी अर्थ है उसको डर्टी नहीं करना है। क्या रखना है उसको? क्लीन। क्या रखना है? क्लीन रखना है। ठीक है, और जितना भी ट्रैश है, ठीक है, उसको डस्टबिन के अंदर डाल देना है। ठीक है बच्चों, वेरी गुड। आपको दूसरा चित्र भी दिखाई दे रहा होगा, दिखाई दे रहा है ना? इसमें क्या कर रहे हैं बच्चे, क्या कर रहे हैं देखो, इसमें जो बच्चे हैं वो जो ट्रैश पड़ा है सड़क के ऊपर, ठीक है, रोड के ऊपर जो भी ट्रैश पड़ा है उसको क्लीन कर रहे हैं। ठीक है, उसको डस्टबिन में डाल रहे हैं। तो हमें ट्रैश को इधर उधर नहीं फेंकना चाहिए। ओके।